नमस्कार दोस्तो सर्जी क्लासेस में आपका स्वागत है तो देखिए असाम पॉब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ सुझा है यहाँ पे आपका जूनेर इंजिनर के वेकेंसी निकाली गई है जो कि आपका यह सिविल ब्रांच वालों के लिए तो आप लोग जो आप लोग आने तो इसमें जो आपको सारे information आपको मिल जाएंगे तो इसमें देखिए जो पोस्ट आपका निकाला गया तो इसमें देखिए फिसरी development officer का आपका है तो यह आपका उतना काम गया नहीं नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका दिया हुआ है इसमें junior engineer जो की आपका civil का है तो इसमें देखिए जो टोटाल आपकी जो वेकेंसी है junior engineer civil वालों के लिए जो कि आपका public health engineering department असाम के लिए है तो टोटाल आपका 171 इसमें वेकेंसी है तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नंबर वेकेंसी आपका है तो यह देखिए category wise भी आपका सब दिया है यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए जो eligibility criteria आपकी है इसके लिए तो यहाँ देखिए आपके दिया हुआ है सबसे पहले करके कि candidate है तो वह must permanent resident होने चाहिए असाम का तो इसके लिए जो है आपको यहाँ पर देखिए प्रेडियूस करना होगा आपको PRC जो की इसूट किया आपको प्रेडियूस करना होगा रजिस्टर सेटिफिकेट अप्लॉई एक्सजेंज जो की स्टेट आप असाम का अदर में आपको आता है यहाँ पर तो यहाँ पर जैसे सेल्फ अटेस्ट करके आपको देना होगा विससे रिलेटेड जो भी supporting documents होंगे तो यह तो आपका ए कोई भी उनिवसिटी से आपका होना चाहिए रिकुगनाइज के अगवा आई सीडिसी के द्वारा और आपको जो है इससे रिलेटेड अटाइच करने होंगे आपको यहाँ पर दीखिए डॉकमेंट भी आपको अटाइच करना होंगे है सबको एटिंग डॉकमेंट जो कि आपको इसके लिए है डिप्लोमा के लिए और वहीं पर दीखिये यहां पर एज लिमिट के दिए हम बात करते हैं तो दीखिया यहां पर दिया आपका के इंडेट जो है 18 यह से कम होने चाहिए और उसके बाद मतलब कि लेस दिन कम नही यह सब का है OBC, MOBC Candidate के लिए है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पर आपका और वहीं पर देखिया अप्लिकेशन फी कि हम बात करता है तो इसमें देखिया आपका दिया हुआ है तो उनके लिए 250 रूपीज आपका दिया हुआ है यहाँ पर जो कि आपका अप्लिकेशन फीया और साथ में प्रोसेसिंग और टैक्सेशन मिला का जिए 285.40 है आपका और वहीं STAC OBC काइंडेट के लिए 185 टोटल आपका है 185.40 आपका है इसमें तो बाकी और भी दिया हुआ है इसमें आप पूरा डेटेल्स को आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका और लास्ट डेट आपका है इसमें जो है आप फी पेयमेंट करने के आपका 31 से 21 आपका इसमे आपका जाए तो यह जो आपका डारेक्ट डिया वाट यहां पर देख सकते हैं टोटल तो चलिए अपका और भी कोई डाउट रहता है तो आपको कमेंट करना